इन पास दिगज खिलाडियों को होगा सबसे जाद नुकसान नंबर एक पर है विराट अगर इस बार आइपियल केंसिल हुआ तो फिर सबसे जाद नुकसान विराट कोली और मेस धोनी जैसे दिगजों को होगा इंडियन पीमेल लिग यानि आईपियल का 13 सिजन खेला जाएगा या नहीं ये अपने आप में एक अलग विशे है क्योंकि कोरना वाइरस की वज़े से जाद अता टुर्णामेंट स्थागित या रद करने पड़ रहे है एसे में भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड हजारो करोर रुपे की वज़े से आईपियल को कराने की कोशिश में हैं लेकिन बात बनती नहीं दीख रही हालंकि अगर ओस्टिलिया में अक्टूबर नवंबर में आउजित होने वाला टीटोईनटी वर्ल्लकप इस्तगित हो तो फिर सबसे ज़्यादा नुकसान आर्सीवे टीम के कप्तान विराट कोली का होगा जबकि चेने सुपर किंग की कप्तान महेंदे सिंग धोनी मुम्मा इंडियंस की कप्तान रोज शर्मा और दिल्ली कैपिटल्स की विगेट कीपर बलेबाज रिशापंत जैसे खिलाडि को आईपियल 2020 के लिए सबसे ज्यादा सेलरी मिलने वाली थी विराट कोली को आईपियल के सिजन के लिए सबसे ज्यादा 17 करोड रुपे मिलने वाले थे जबकि रोई शर्मा एमेस धोनी हो रिशाप पंत को आईपियल 2020 के लिए 15-15 करोड रुपे मिलने वाले थे लेकिन इ अनकारी के लिए बता दे BCI ने और फ्रेंचाइजी IPL शुरू होने से पेले एक सप्ता पेले खिलाडियों की सेलरी का 20% इससाद दे देती है जबकि लीग के बीच में खिलाडियों के खाते में 65% रकम ट्रांसवर कर दी जाती है इसके अरावा बाखे की रकम लीग सप्ता हो करने के बाद खिलाडियों को मिलती है हिरान करने वाली बात यह कि इस सेलरी का कोई भीमा नहीं होता यही कारण की दिगच खिलाडियों को इस बार IPL नहीं खेलने की वज़़े से बड़ा नुक्सन हो सकता है फ्रेंड्स आपका इस बारे में क्या केना है अपना सुजाओ क कर जरूर बताए चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते अगली वीडियो में तब तक लिए नमस्त लेटेस अपडेट के लिए सब्सक्राइब कीजिए और दबाएए इस बैल आइकन को